दोस्तों आज हम तुमको बेल्ट, फुल बेल्ट के बारे में बताएंगे, किस प्रकार पॉकेट और बेल्ट बनाते हैं। सबसे पहले हम कपड़ा ले लेंगे एक, जिसे अस्तर कहते हैं हम लोग। इसको लमसम हम लंबाई रख लेंगे चौदह या पंद्रह इंच, छः इंच इसकी चौड़ाई और लंबाई इसकी पंद्रह इंच ले लेंगे। फिर हम पॉकेट लगाना आपको बताएंगे किस प्रकार पॉकेट लगाई जाती है। सबसे पहले यहाँ पे हम तीन इंची का निशान लगा लेंगे। ये तीन इंची का हमने निशान लगा लिया है। यहाँ से हमारी पॉकेट बनेगी और इसको इस इसी हिसाब से धर लेंगे। ये छः इंच का है हमारा दोस्तों, छः इंच का है। इसको हम तीन पे पहले निशान लगा लेंगे। ये हमारा है छः इंच है हमारा कपड़ा, तीन पे निशान लगा लेंगे और इसको हम सवा दो इधर और सवा दो इधर, पौने पाँच, पौने पाँच इसकी हम जेब रखेंगे दोस्तों। पौने पाँच या पाँच, साढ़े चार रख सकते हैं आप। इसकी चौंतीस कमर है दोस्तों, इसीलिए पौने पाँच रखा हुआ है। इसको इसी निशान के हिसाब से हमको सिलाई लगा लेना है। ये हमारे निशान पे ही सिलाई लगी हुई है जो पौने पाँच का है। यहाँ पे भी गुटका लगा लेंगे और इधर भी गुटका लगा लेंगे दोस्तों। और फिर इसको हम इस प्रकार से पलट लेंगे। ये हमारा हो चुका है। अब इस पर हम सिलाई लगा लेंगे। कदर की भी लगा सकते हैं, पैर की भी लगा सकते हैं आप। इस हिसाब से इस पर हम सिलाई लगा लेंगे। अब इसको इस हिसाब से हम तोड़ लेंगे और इसकी लंबाई लमसम साढ़े पाँच इंच, साढ़े पाँच, साढ़े पाँच रख लेंगे। और इस पर हम ये जो है अपना कपड़ा अंदर की तरफ कर लेंगे जो तीन इंची का बचा हुआ था। इसी पे हम इस हिसाब से सिलाई लगा देंगे। और इधर भी हम सिलाई इसको अंदर कर लेंगे, फिर इस पर हम सिलाई लगा देंगे। दोस्तों याद रखना, ये बेल्ट जो है हमारी दब ना पाए, दब जाएगी तो पॉकेट पलटने में दिक्कत होगी। इधर भी हमने सिलाई लगा लिया है। अब इसको दोस्तों हम पलट लेंगे इस हिसाब से। ये हमारी पॉकेट बनकर तैयार हो चुकी है। अब इस पर हम सिलाई लगा लेंगे। इस हिसाब से आप पलट लें और पलटने के बाद में इस पर हम सिलाई इस हिसाब से लगा लेंगे।
ये हमारी सिलाई दोस्तों हो चुकी है। ये सिलाई हो चुकी है। इसका हम दबाव बराबर से ही इस हिसाब से काट लेंगे और फिर अपनी हम बेल्ट इस पे हम इस हिसाब से इस पर जड़ लेंगे। ये जो हमारा गुटका लगा इधर हमारी हुक लगेंगी हाई, जिसमें फंसाया जाता है हुक। इधर से हम बराबर कर कर इसको पीछे बैक पल्ला, मतलब पीछे बेल्ट जो होती है कमर की तरफ से हम इसको ज्वाइंट कर लेंगे। ये हमारी यहाँ पे गुटका लगा हुआ है तीन इंची का, ये वाला गुटका यहाँ पे लगा। यहाँ पे हमारा दोस्तों यहीं से हमारी चैन पर से गुटका सिलाई लगेगी और इधर पीछे से हम इसको इस हिसाब से सिलाई लगा लेंगे। दोस्तों यहाँ पे हिसाब से सिलाई लगाना है, नहीं तो पॉकेट हमारी दब भी सकती है। ये हमारी सिलाई लग चुकी है। अब इसको हम इस हिसाब से ऊपर भी सिलाई बिल्कुल कदर की लगा लेंगे। ये हमारी सिलाई लग चुकी है दोस्तों। अब हम तुमको सेल्फ पट्टी यानी जिसमें हुक लगेंगे वो वाली पट्टी के बारे में बताते हैं बेल्ट के किस हिसाब से जड़े इसको। उसमें दोस्तों करना कुछ नहीं पड़ता है। ये हमारी सेल्फ पट्टी यानी बड़ी पट्टी होती है। इसमें इसमें जो है हम सबसे पहले जो पौने पाँच या पाँच इंच लेते हैं एडवांस में, उसको हम वहीं से ये धबला हमको थोड़ा काटना पड़ता है। ये कपड़ा एडवांस में जितना होता है ये काटना पड़ता है। ये हमारा एडवांस है, इसको हम इस हिसाब से कट कर लेंगे। अब हमारी बराबर की पैंट बेल्ट के बराबर हो चुकी है। अब दोस्तों इसी प्रकार से इसको हम सिलाई लगा लेंगे। ये भी हमारी सिलाई लग चुकी है दोस्तों। अब इस पर भी उसी हिसाब से कदर की सिलाई लगा लेंगे।
ये हमारे दोस्तों सिलाई लग चुकी है। इसी हिसाब से आप बेल्ट बना लें अच्छे तरीके से। ये हमारी हो चुकी है। अब हम आपको बेल्ट चढ़ाने के बारे में भी बताएंगे। अगले वीडियो में आपको हम बेल्ट चढ़ाने के बारे में बताएंगे किस प्रकार बेल्ट चढ़ाई जाती है। Thank you दोस्तों।